ABPS NEWS.
नमस्कार, एबीपीएस के खास कार्यक्रम विधायक जी चले गांव की ओर में आपका स्वागत है और आप हैं रश्मि के साथ। आज हमारे इस खास कार्यक्रम को आगे बढ़ाने के लिए हमारे साथ मौजूद है गोरखपुर के विधायक 327 विधानसभा से डॉक्टर विमलेश पासवान जी। तो आइए आज हम इनसे बात करते हैं गांव की समस्याओं के बारे में। सबसे पहले बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे इस खास कार्यक्रम में।
धन्यवाद।
आ, हाँ तो विधायक जी, मैं आपसे ये जानना चाहती हूँ कि अभी जो तात्कालिक गांव की समस्याएं हैं उसके बारे में आपका क्या कहना है?
देखिए, मैं जिस विधानसभा से आता हूँ, बांसगांव, वो जनपद गोरखपुर का सबसे पिछड़ा विधानसभा रहा है और पूरा जो उसका क्षेत्रफल है पूरा ग्रामीणांचल है, मतलब पूरा पूरा क्षेत्र ग्रामीण वासियों का है, ज़्यादातर लोग देहात क्षेत्र में के ही हैं। और वहाँ पर जो जीविका का साधन है, लगभग पंचानवे प्रतिशत लोगों का जीविका का साधन खेती है। तो हमारे क्षेत्र में जो समस्या थी सबसे बड़ी, एक तो वो थी कि जो बिजली की समस्या, ठीक है, अगर लगातार अच्छी फसलों का पैदावार हर सीज़न में अगर बराबर हो तो वो किसानों की आय बढ़ेगी, और जब आय बढ़ेगी तो किसानों की ज़ाहिर है आम जनजीवन बेहतर होगा। तो पिछले एक साल में हम लोग ये कोशिश किए हैं कि गांव में बिजली दें और जिससे कि गांव को बराबर बिजली मिले तो वो पानी की आपूर्ति जो है, पेयजल की आपूर्ति खेतों में बराबर है।
एक मिनट विधायक जी, गांव में अभी वहाँ पे आपको क्या लगता है कितने घंटे बिजली मिल रही है?
देखिए, हमारे क्षेत्र में करीबन अट्ठारह, अठारह घंटे बिजली बराबर आ रही है, अठारह से बीस घंटे। और बराबर बिजली देने में जो एक बाधा है, जैसे जो इंफ्रास्ट्रक्चर है, जो पुराने समय के जो तार हैं, जो ट्रांसफार्मर्स हैं, तो बराबर बिजली रहने से रेजिस्टेंस नहीं बेयर कर पाते हैं वो, तो बराबर उन तारों का जलना और ट्रांसफार्मरों का जलना, तभी इस जटिल समस्या से हम लोग जूझ रहे हैं। बिजली देना एक चीज़ है, लेकिन बराबर बिजली देने के लिए इंफ्रास्ट्रक्चर स्टैब्लिश होना चाहिए। तो जैसे जो ट्यूबवेल्स हैं, ठीक है, ट्यूबवेल्स हमारे क्षेत्र में कम है, तो मेरी ये कोशिश है कि हम अपने क्षेत्र में अधिक से अधिक ट्यूबवेल लगा सकें, जिससे कि जो है पेयजल की आपूर्ति खेती के लिए बराबर मिलती रहे। और, और सबसे बड़ी समस्या तो बिजली ही है ना, अगर बिजली बराबर आए तो सारी समस्याओं का समाधान बिजली से ही होती है। और दूसरी जो समस्या हमारे क्षेत्र में रही है सड़कों की, सड़कें सारी गड्ढा युक्त से गड्ढा मुक्त हो गई। लगभग हम लोगों ने अपने विधानसभा में सात सौ चौरासी लाख रुपए का कार्य सिर्फ गड्ढा युक्त से गड्ढा मुक्ति के लिए सड़कों में खर्च किया। और तीसरी जो समस्या थी हमारे क्षेत्र में वो थी आपकी चिकित्सा स्वास्थ्य व्यवस्था को लेकर के। जो हमारे विधानसभा में तीन मुख्य ब्लॉक हैं, गगहा ब्लॉक, कौड़ीराम ब्लॉक और बांसगांव ब्लॉक। तो बांसगांव ब्लॉक और कौड़ीराम ब्लॉक को जो उनके सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र हैं, क्योंकि बांसगांव तो नगर पंचायत है, वहाँ के सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र लगभग ठीक ठाक चल रहा है, लेकिन क्रमशः कौड़ीराम और गगहा के जो सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र हैं वो ढंग से नहीं चल रहा। तो वहाँ पर डॉक्टरों की व्यवस्था, पैरामेडिकल स्टाफ्स की व्यवस्था और उनके रहन सहन के लिए वहाँ पर उनके क्वार्टर्स और जो पर्याप्त संसाधन है C S C P S C को वो मुहैया कराना, ये हमारी जो है ये कोशिश है। और अभी हमने जब गवर्नमेंट में काम करना शुरू किया, हमारी सरकार ने, हमारे यशस्वी मुख्यमंत्री जी ने सबसे पहला कार्य अगर इस चिकित्सा स्वास्थ्य में ध्यान दिया है तो वो चिकित्सकों की भर्ती को लेकर दिया है। जब हम लोगों ने कार्य करना शुरू किया तो हम लोग के पास अट्ठारह हज़ार पैरामेडिकल स्टाफ की शॉर्टेज थी और आठ हज़ार डॉक्टर्स की शॉर्टेज थी। तो लगभग जो है करीबन चालीस फीसदी डॉक्टर्स की जो है भर्तियां हो गई हैं और भर्तियां जारी हैं। और
अभी क्या वहाँ के अस्पतालों में डॉक्टर की जो कमियाँ आ रही थी तो वो क्या अभी पूरी पूरी कर दी गई हैं?
नहीं, वो देखिए भर्ती की प्रक्रिया है, एक एक दिन में नहीं होती है, ठीक है। कमीशन से एडवर्टीजमेंट्स होते हैं, फिर नियुक्ति की प्रक्रिया चलती है। तो जैसे मैंने बताया ना कि सबसे बड़ी समस्या जो है डॉक्टर्स के न होने की थी, क्योंकि अस्पताल चलते हैं डॉक्टर से, अच्छी टीम से, पैरामेडिकल स्टाफ से और आवश्यक संसाधनों से। तो ये सब सारी चीज़ें हम लोग को विरासत में मिली हैं जो नहीं रही हम लोग के पास। और हमारा क्षेत्र जो है देखिए मुख्य मार्ग जो एन एच ट्वेंटी नाइन है वो जाता है। आगमन हेतु अगर अच्छी सड़कें हो जाएं तो भी विकास का एक बहुत बड़ा मिसाल होता है। तो एन एच ट्वेंटी नाइन का कार्य बड़ा तेज़ी से हो रहा है। और हमारे कौड़ीराम ब्लॉक में जो हम एक मुख्य वादा करके चुनाव में गए थे जनता के बीच में, तो हमारे परम पूज्य यशस्वी मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ महाराज जी की कृपा से कुशवासी क्षेत्र में जो चंदा घाट पुल था, जिसके न होने से वहाँ के ग्रामीणांचल अपने जो है जो तैयार सब्जियाँ थी और जो दूधिए थे अपना दूध नहीं बेच पाते थे शहरों में जा कर के, क्योंकि इतना ज़्यादा आगमन हेतु समय लगता था, जिससे कि उनका जो है दूध खराब हो जाता था, सब्जियाँ उनकी बेकार हो जाती थी। तो उस पुल के बन जाने से मतलब वहाँ के जो एक लाख बीस हज़ार की आबादी है क्षेत्रफल की, कुशवासी क्षेत्र की, वो लोग सीधे जो है शहर चले जाएंगे, वहाँ उनको मंडी मिलेगी और सीधे उनको उनके फसल या उनके सब्जियों के, उनके दूध का तुरंत उनको पैसे मिल जाएंगे। तो ये मेरी उपलब्धि है मेरे सरकार की, जो मेरे प्रयास से और हमारे यशस्वी मुख्यमंत्री के आशीर्वाद से इसको मैंने प्रथम छः माह के कार्यकाल में ही पूरा करने का कार्य किया है। तो ये हमारी सबसे बड़ी उपलब्धि है कि मैं उस क्षेत्र को ये आगमन हेतु चंदा घाट पुल का शिलान्यास करा करके, जिसमें निर्माण कार्य बहुत तेज़ी से चल रहा है, लगभग नौ पाए जो होते हैं पुल के वो तैयार हो गए हैं। और हम एन एच ट्वेंटी नाइन का कार्य बड़ा तेज़ी से चल रहा है। और और हमारे क्षेत्र में जो है कृषकों का बहुत लाभ मिला है, जो कर्ज माफ़ी हुई है लघु सीमांत कृषकों हमने छत्तीस लाख हज़ार करोड़ रुपए का जो कर्ज माफ़ी किया है, उसमें हमारे क्षेत्र के अधिकांश कृषक उस योजना से लाभ लेकर के अपने कर्ज को उतार पाए हैं।
एक मिनट विधायक जी।
और चूँकि हमारा क्षेत्र जो है ज़्यादातर कृषकों से आच्छादित है, तो उनको उनके तैयार फसल के लिए सारे जो सोसाइटीज़ हैं, क्रय केंद्र हैं, आपने सबसे पहला देखा ना हमारे क्षेत्र में जितनी भी सोसाइटियां थी उसको मैंने सबसे पहले दुरुस्त करा करके सब जगह किसान अपने फसल बेच सकें और समर्थन मूल्य के अनुरूप उनको जो है पैसे मिल सकें, तो ये सारे क्रय केंद्र जो है बहुत ही अच्छे तरीके से कार्य कर रहे हैं। और अभी जो फसल तैयार हो रहा है उसके लिए भी जो है हम लोग बहुत ही कीन तरीके से मॉनिटरिंग कर रहे हैं कि सारे किसानों को उनके नज़दीक ही क्रय केंद्र पर उनको फसल बेचने की व्यवस्था हो। और ये उपलब्धि रही हमारे सरकार की कि कृषकों को बहुत दिक्कतें नहीं हुई, उनको जो है मात्र दो दिन के अंदर ही आरटीजीएस के माध्यम से पैसा जो है उनके खाते में चला गया। तो ये हमारे सरकार की उपलब्धि है, क्योंकि गांव, गरीब, किसान, युवा और महिलाओं के सशक्तिकरण पर ये सरकार आधारित है और इनको मजबूत करने के लिए हमारे सारे कार्यक्रम इन्हीं पर निर्धारित हैं।
विधायक जी, अगर हम बात करें आपके क्षेत्र में शिक्षा को लेकर, तो शिक्षा के लिए आप क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, हमारे यहाँ महिलाओं के सशक्तिकरण के लिए खासतौर उनकी शिक्षा की अगर बात किया जाए तो कोई उच्च स्तरीय या उच्च शिक्षा के लिए कोई कॉलेज नहीं है। तो मैं जब चुनाव लड़ा था तो मैंने ये बात अपने मुद्दे में भी रखा था कि मैं महिला सशक्तिकरण उनकी उच्च शिक्षा के लिए कार्य करूंगा। कल मुझे विधानसभा में आम बजट की चर्चा में भाग लेने का अवसर मिला, तो मैंने महिला पॉलिटेक्निक कॉलेजेस अपने तीनों ब्लॉक में खोलने की बात कही है। और जो है कौशल विकास योजना के माध्यम से हमारे यहाँ ट्रेनिंग स्किल चल चल रहे हैं और युवाओं को उनके हुनर के अनुरूप तैयार किया जा रहा है। और वहाँ पर जो है कैंपसेस भी आ रहे हैं, और अभी सब विधानसभा वार जो है प्लेसमेंट्स शुरू हुए हैं। अभी हमारे चौरी चौरा विधानसभा में था और बांसगांव विधानसभा में भी कैंपस प्लेसमेंट्स की व्यवस्था चल रही है। और देखिए, उत्तर प्रदेश में सबसे बड़ी जो एसेट है युवा ही है। अगर विकसित राज्यों की बात किया जाए, विकसित देशों की बात किया जाए, यूरोप, अमेरिका के देशों में, तो देखा जाए कि वहाँ पर आधा से ज़्यादा आबादी जो है मोर देन फिफ्टी ईयर्स की है। और हमारे उत्तर प्रदेश का जो आबादी है, सिक्सटी परसेंट आबादी बाईस करोड़ की जनता में युवाओं की है। और युवा सबसे बड़े एसेट हैं इस प्रदेश के। अगर युवाओं को उनके हुनर के अनुरूप रोजगार मिले और यहाँ पर रोजगार परक व्यवस्था और व्यवहार मिले, तो यहाँ से युवा पलायन करने को मजबूर नहीं होगा। और बांसगांव विधानसभा खास तौर, मैं अपनी विधानसभा की बात करता हूँ, यहाँ पर आज़ादी के बाद से न कोई उद्योग धंधे लगे, ना ही कोई रोजगार परक व्यवस्था का सृजन हुआ। और हमारे विधानसभा बांसगांव का मैं आपको बता दूँ कि पूरे दुनिया के कोने कोने में है, तो बड़े मेहनती हैं लोग। तो मैं ये मेरी कोशिश है कि उद्योग धंधों का जो है यहाँ पर सृजन हो, जिससे कि हमारे युवाओं को यहाँ पलायन करने पर मजबूर न होना पड़े। और काफ़ी हमारे यहाँ पर तो एग्रीकल्चर लैंड है, बहुत से ज़मीन हमारे पास भी खाली है उद्योग धंधे लगाने के लिए। और हमारे विधानसभा से सटे जो है धुरिया धुरिया पार चीनी मिल है और मुंडेरवा चीनी मिल है, इसका भी शिलान्यास करने हमारे मुख्यमंत्री जी जो है जा रहे हैं। उनतीस तारीख को जो है मुंडेरवा चीनी मिल का शिलान्यास है, धुरिया मिल चीनी मिल का भी शिलान्यास जल्दी ही करेंगे। क्योंकि मैं बता दूँ, मेरा क्षेत्र जो है नाइन्टी परसेंट से ज़्यादा, पंचानवे परसेंट में बताया अगर देखा जाए तो कृषि आधारित क्षेत्र है और लोगों की जीविका का मात्र साधन कृषि ही है। तो कृषकों के आय दुगनी हो, उनके जो है जो कंजर्वेटिव अप्रोचेस हैं पैदावार के, उसमें हम लोगों ने समय समय पर कृषकों को प्रोग्राम लगा करके उनको अपग्रेड कर रहे हैं, उनकी जो पद्धति है कृषि करने की उसको चेंज करें, नए मॉडर्न तकनीक अपना करके। हमारे विधानसभा में बेलीपार में कृषि विज्ञान केंद्र है।
एक मिनट विधा, विधायक जी, अगर हम बात करें किसानों की, तो जैसा कि आप बता रहे हैं कि कृषि प्रधान है, तो और पलायन भी हो रही है बहुत, गांव से शहरों की ओर आप देख रहे हैं कि पलायन बराबर होते ही जा रहे हैं। तो अगर ऐसे ही ये पलायन होते गए तो भविष्य में, भविष्य में किसान की तो बहुत कमी हो जाएगी, तो इसके लिए आप क्या कहना चाहेंगे?
नहीं, हमारे क्षेत्र में तो ऐसा कोई किसान नहीं पलायन करके गया है, क्योंकि वो बड़े खुश हैं अपने खुले व्यवहार वातावरण में, स्वच्छ हवा मिलती है और उनको आनंद आता है। हमारे विधानसभा में पैदावार बड़ी अच्छी होती है, गेहूं की भी और जो है धान की भी, खरीफ और रबी दोनों फसलों की बहुत पर्याप्त मात्रा में जो है पैदावार होती है। और हमारे अधिकांश कृषक जो है यहीं रहते हैं बांस गांव में ही, और ये हमारे सरकार की प्रतिबद्धता है कि उनको अच्छा व्यवहार, वातावरण, सुविधा दिया जाए और इसके लिए हम लोग कार्य कर रहे हैं।
तो विधायक जी, अगर मैं बात करूँ युवा के बारे में, तो जितने भी अभी शिक्षित हैं, अभी गाँव में भी ऐसा देखा जाता है कि जो शिक्षित हो के भी उन्हें बेरोजगारी का सामना करना पड़ रहा है, बहुत ही बेरोजगार बैठे हैं गाँव में, तो उनके उनके रोजगार के लिए आपका क्या कहना है?
देखिए, हम लोगों ने कौशल विकास योजना के मंत्रालय के माध्यम से गोरखपुर में बहुत बड़ा एक ट्रेनिंग सेंटर खोला गया है गोरखपुर शहर में, और वहाँ पर रोजगार परक स्किल के अनुरूप युवाओं को उनको ट्रेंड किया जा रहा है। और जब से हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री जी ने कार्यभार ग्रहण किया है देश का, 2014 से ही उनका जो है ये सपना रहा है कि युवाओं को उनको स्वावलंबी बनाया जाए और उनको जो जैसे तमाम योजनाएं हमारी सरकार की, स्टैंड अप इंडिया, ठीक है, और ये आपका डिजिटलाइजेशन के क्षेत्र में जो है अगर कोई युवा कुछ नया करना चाहता है, अपना प्रोग्राम बना करके सबमिट करता है, अगर वो उसमें उसके प्रॉमिसिंग रिजल्ट्स हैं तो उसको हम लोग लोन दे रहे हैं। तो ये नहीं कि नौकरी ही है करके के जो है स्वावलंबी बनाया जा सकता है, आप बिजनेस व्यापार करके स्वावलंबी बन सकते हैं। उसके लिए हमारी सरकार प्रतिबद्ध है और हम लोग जो है उसके लिए काफ़ी बड़ा बजट निर्धारित किए हैं। स्टैंड अप इंडिया जिसे हमने एक दिया है कि उसमें सारे लोग जो लोग व्यापार करना चाहें अपने स्किल के अनुरूप उनको हम लोग पैसा देंगे और उसमें मॉरिटोरियम पीरियड भी हम लोग जो है काफ़ी लंबा दे रहे हैं। मतलब हम लोग उनसे जो है ब्याज ही नहीं, ब्याज नहीं लेंगे जब तक कि आप जो है अपने पैर पर खड़े ना हो जाएं, और बहुत ही मिनिमम इंटरेस्ट में हम पैसा दे रहे हैं। तो ये एक बहुत बड़ा ये एक प्रयास है गवर्नमेंट का युवाओं को उनके पैर पर खड़ा होने के लिए, उनको जो है रोजगार परक माहौल देने के लिए, जिसमें मुख्य रूप से पैसे ही की ज़रूरत पड़ती है, तो पैसा हम दे रहे हैं।
जी हाँ विधायक जी, बहुत अच्छी बात कही आपने। और अगर अब मैं बात करूँ पिछली सरकार और अब की सरकार में, तो आप क्या अंतर बताना चाहेंगे जो कि एक खास अंतर हो?
देखिए, पिछली सरकारें आ, मतलब इस प्रदेश की अगर बात करें तो इस प्रदेश को बांटा है जातीय आधार पर, क्षेत्रीय आधार पर और मज़हब के आधार पर, और सिर्फ और सिर्फ इनका राज करना मकसद रहा। भारतीय जनता पार्टी कभी सत्ता पाने के लिए राजनीति नहीं की। मैंने बताना है कि इस प्रदेश की सबसे बड़ी अगर एसेट है, सबसे बड़ी ताकत है, युवा है। और यहाँ के युवा हताश निराश हो करके इनफैक्ट पलायन को मजबूर थे और बहुत से युवा तो बेचारे आत्महत्या किए हैं। मेरे गोरखपुर क्षेत्र में कौड़िया ब्लॉक है, वहाँ के लड़के जो पुलिस की भर्ती होती थी तो एक जो है पर्टिकुलर जात के लोग, एक पर्टिकुलर क्षेत्र के लोगों की भर्ती की जाती थी पुराने सरकारों में। और हमारे उस कौड़िया ब्लॉक का एक लड़का बेचारा सुसाइड कर लिया, आत्महत्या कर लिया, सिर्फ इसलिए कि वो जो है इंटरव्यू में क्लियर नहीं कर पाया। फिजिकल में उसका टॉप नंबर, ठीक है, और जो है रिटर्न में उसका अच्छा था, लेकिन वो गोरखपुर का था इसलिए उसका सिलेक्शन नहीं हुआ।
तो
तो मैं मैं पूरी बात मैं कर लूँ। तो ये जो भर्ती भ्रष्टाचार हुआ, इसमें जो है युवाओं को उनके मेरिट के अनुरूप उनसे उनके सपनों को छीना गया, उनके सपने को पंख को काटा गया। जो डिज़र्विंग लोग थे उनको नौकरी नहीं मिली। हम जो सबसे बड़ा जो नौकरी देने का माध्यम है सरकार का, वो public service commission. Public service commission में आपने देखा जो वहाँ के चेयरमैन थे वो एक किसी खास व्यक्ति के परिचित थे और उनकी मेरिट भी नहीं थी तो भी उनको चेयरमैन बना दिया गया। और उन्होंने जो है ख़ास तौर पर एक विशेष वर्ग के लोगों का और काफ़ी धन लेकर के इस तरह के लोगों को नौकरियाँ दी। उसके वनस्पत जो डिज़र्विंग कैंडिडेट्स थे उनको नौकरी नहीं मिली। तो ये इतना भय और इतना भ्रष्टाचार और इतना डिस्क्रिपेंसी वाला ये गवर्नमेंट रहे हैं पिछले पिछले सत्रह अठारह सालों में। तो इससे युवा युवाओं का पलायन तो होगा ही। जब युवा जब उनको नहीं मौका मिलेगा उनके स्किल के अनुरूप, तो वही युवा बाहर जाते हैं तो डंके के चोट पर कार्य करते हैं। यहाँ के डॉक्टर्स और यहाँ के इंजीनियर्स और यहाँ के जो जो मैकेनिकल पावर है और जो टेक्निकल पावर है यहाँ के लोगों में, जो सूझबूझ की शक्ति है, वो अगर गवर्नमेंट यूज़ करे उनके अनुरूप तो उत्तर प्रदेश सबसे बड़ा राज्य होगा विकासशील प्रदेशों में। ये विकसित प्रदेश माना जाएगा। बस यहाँ पर सही ढंग से युवाओं को दिशा देने की ज़रूरत है और उनको माहौल देने की ज़रूरत है।
तो विधायक जी, आपने जो जाति की बात कही है, तो अभी आपकी सरकार ने जो जातियां हैं, चार जो जातियां हैं, उसको समान करने के लिए क्या कोई खास कदम उठा रही है?
नहीं, देखिए, हम लोग जात पात की राजनीति नहीं करते हैं। उसका सबसे बड़ा उदाहरण मैं ही हूँ। मैं आपको बता दूं कि सन उन्नीस सौ नवासी में परम पूज्य महंत आदित्यनाथ जो हमारे यशस्वी मुख्यमंत्री हैं, जब वो वहाँ एक सामान्य सांसद थे और उनके जो गुरु थे ब्रह्मलीन महंत अवैधनाथ जी, ये लोग सामाजिक समरसता के लिए अपना विशेष योगदान दिए हैं। जो हमारे ब्रह्मलीन महंत रहे, महंत अवैधनाथ महाराज जी, हमारे यशस्वी मुख्यमंत्री जी के गुरु, उन्होंने ये सामाजिक समरसता का विस्तार किया और उन्होंने न सिर्फ जो है दलित बस्तियों में, मलिन बस्तियों में दबे कुचले शोषितों के साथ उठना बैठना, उनके साथ खाना खाना, उनके साथ सामूहिक भोज पे जाना और उनके वैवाहिक कार्यक्रमों में स्वयं उपस्थित होकर के लड़कियों का कन्यादान करना, ये उनकी एक बहुत बड़ी उपलब्धि है समाज को समरसता के दृष्टिगत से मजबूत करने के लिए। और उसका विस्तार जो है हमारे मुख्यमंत्री जी ने किया। मेरे पिताजी को चुनाव लड़ा करके सामान्य सीट से। ये एक अनोखी घटना थी उन्नीस सौ नवासी में, जो ब्रह्मलीन महंत अवैधनाथ जी के सानिध्य से चुनाव लड़ा मेरे पिताजी और सामान्य सीट से उनको विधायक बनाया। और ये जात पात का ऐसे ही बंधन खत्म होता है जब अंतरजातीय विवाह हो, ठीक है, अंतरजातीय लोग साथ में मिलकर के कार्य व्यवहार करें, तो ये एक बहुत बड़ा मिसाल है गोरक्षपीठ, सामाजिक समरसता का जो है आ, मिसाल है, जो हमारे पूज्य मुख्यमंत्री जी इस चीज़ को दूर करने के लिए अपना अनवरत कार्य कर रहे हैं और सभी लोगों का मिश्रण लेकर के ही समाज को मजबूत कर रहे हैं। वो जो है विशेष रूप से दबे कुचले शोषित पिछड़े अनुसूचित जाति के लोगों को उनको विशेष लगाव है। वो चाहते हैं कि मतलब समाज में समानांतता आए और इस तरह के जो भेदभाव है, जो सबसे बड़ी विषमता है इस समाज की, वो दूर हो। और जो है मैं इस चीज़ का जितना भी धन्यवाद करूं उस गोरक्षपीठ का, शब्दों में कम है। सूरज को आईना दिखाने के समान है, सूरज को रोशनी दिखाने के समान है।
जी हाँ विधायक जी, अगर मैं अब बात करूं कि आपकी सरकार अभी आप गांवों के लिए आगे क्या करना चाहते हैं?
देखिए, गांव के लिए सबसे पहली चीज़ कि कृषकों का जो है आय दुगना हो, उनको जो उन कंजर्वेटिव अप्रोचेस से जो वो खेती कर रहे हैं वो उसमें जो हम लोग ट्रेनिंग्स कर रहे हैं समय समय पर, बेलीपार हमारे अपने विधानसभा की बात अगर करें हम, तो वहाँ पर बराबर जो है हर तीसरे महीने कार्यशालाएं लगती हैं। उनको हम लोग नए किस्म के बीज और क्या उनको तकनीकी बारीकियां अपनानी चाहिए, तो आय दुगनी हो, सेम उतने ही पर्टिकुलर एरिया में उतनी ही खेती में उनकी आय कैसे दुगनी हो सकती है, इस पर हम लोग फोकस्ड हैं। और किसानों को अगर क्या नाम है आकस्मिक कोई क्षति होती है तो उनको उसका हर्जाना का मुआवजा जो है हम लोग पहले सरकारों में बहुत कम मिलता था, उसको हम लोग बढ़ाने के, के क्षेत्र में कार्य कर रहे हैं। और किसान बीमा है, किसान फसल बीमा है, किसान सुरक्षा योजना है और किसान के भी बच्चे आगे पढ़ सकें और सम्मान जीवन जी सकें, उनके लिए भी हम लोग प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत सभी लोगों को हम लोग मकान से आच्छादित कर रहे हैं, सब घर में बिजली दे रहे हैं, सौभाग्यम योजना है। तो कोई हम लोग का कोशिश है कि कोई भी ऐसा घर न बचे जिस पर छत हो, वहाँ बिजली हो, और कोई ऐसा गांव न बचे जो जो है मुख्य मार्ग से न जुड़ा हो, सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र हो हर गांव में और बिजली हो। इन सब सारी चीज़ों पर ही हम काम कर रहे हैं।
जी हाँ विधायक जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपका हमारे इस खास कार्यक्रम में।
धन्यवाद।
तो देखा आपने, विधायक जी ने कितने अच्छे शब्दों में हमें अवगत कराया, गांव से बहुत ही सही से रूबरू कराया और इन्होंने ये भी बताया महिला विकास को लेकर और जो जाति है उसे भी दूर करने की बहुत सारी बातें बताई और आगे भी इनकी सरकार गांव को विकास के तौर पे लाएंगे और आगे भी विकास होते रहेंगे गांव में। तो इसके लिए हमारे इस खास कार्यक्रम में विधायक जी का बहुत बहुत धन्यवाद। इसके आज के लिए इतना ही। रश्मि को दीजिए इजाज़त। ABPS NEWS लखनऊ।